नमस्कार, News India देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पूजा अग्रवाल। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे खबरों के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिवसीय दौरे पर काशी पर रहेंगे। मोदी विकसित भारत संकल्प यात्रा में हिस्सा लेने के लिए वाराणसी जाने से पहले सूरत हवाई अड्डे और सूरत डायमंड बोर्ड से में नए एकीकृत टर्मिनल भवन का उद्घाटन करेंगे। pm modi के वाराणसी दौरे को लेकर रूट डायवर्जन प्लान लागू रहेगा। एडीसीपी ट्रैफिक ने आमजन से अपील की है कि रूट डायवर्जन प्लान का पालन कर यातायात व्यवस्था को सुचारू बनाए रखने में सहयोग करें। संसद भवन की सुरक्षा में सेंध मामले में दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल की काउंटर इंटेलिजेंस ने छठे आरोपी महेश को पटियाला हाउस कोर्ट में पेश किया। इस मामले में पहले गिरफ्तार किए गए ललित झा और महेश को पुलिस इस पूरे मामले का मास्टरमाइंड मान रही है। पुलिस को शक है कि इन्हीं दोनों ने षड्यंत्र रचा है। आपको बता दें कि बृहस्पतिवार को देर रात ललित झा के साथ महेश भी दिल्ली आकर कर्तव्य पथ थाने में पुलिस के सामने समर्पण करने पहुँचा था, लेकिन पुलिस ने केवल ललित झा को ही गिरफ्तार किया था। उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद से सनसनीखेज खबर सामने आई है। यहाँ एक प्रेमिका के साथ आए युवक ने देर रात बुजुर्ग की गला रेतकर हत्या कर दी। आरोपी के हमले में एक महिला भी घायल हुई है। वहीं हत्या के बाद आरोपी फरार हो गया। मौके पर पहुँची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर महिला को अस्पताल में भर्ती कराया। फिलहाल पुलिस मामले की जाँच में भी जुट गई है। ये पूरा मामला फतेहगढ़ कोतवाली इलाके के मोहल्ला भोलेपुर क्रॉसिंग के पास का बताया जा रहा है। और अब खबर यूपी के अमरोहा से है, जहाँ पर दबंगों ने बुजुर्ग को लाठी डंडे से पीटा है। रास्ते के विवाद को लेकर बुजुर्ग के साथ मारपीट हुई। मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और वो तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं जिसमें बुजुर्ग के साथ बेरहमी के साथ मारपीट की गई है, जिसमें बुजुर्ग बुरी तरह से घायल हो गया है। हालाँकि मामले की जाँच अब की जा रही है क्योंकि ये वीडियो लगातार वायरल हो रहा है।
डिप्टी सीएम बनने के बाद पहली बार चाकसू पहुँचे प्रेमचंद बैरवा, जहाँ उनका स्वागत स्थानीय लोगों ने किया और इक्यावन किलो की फूलों की माला पहनाकर उनका भव्य स्वागत किया गया। वहीं बड़ी संख्या में भाजपाइयों ने भी गर्मजोशी के साथ उनका स्वागत किया। साथ ही कस्बे के मोड़ अंबेडकर सर्किल पर भी उनका भव्य स्वागत हुआ। हालाँकि उप मुख्यमंत्री बैरवा चाकसू से अब टोंक के लिए रवाना हो गए हैं। राजस्थान के हनुमानगढ़ में सड़क हादसा हुआ है। बोलेरो और पिकअप में जोरदार टक्कर हो गई। हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई। गोगामेड़ी थाना क्षेत्र के पड़लिका गाँव के पास का ये पूरा मामला हम आपको बता रहे हैं। छत्तीसगढ़ के बीजापुर में डीआरजी बस्तर फाइटर के जवानों और माओवादियों के बीच मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ में जवानों ने माओवादियों का काप ध्वस्त कर दिया और नक्सली कमांडर की मौजूदगी की सूचना पर ऑपरेशन चलाया गया। डीआरजी बस्तर फाइटर, एसटीएफ और कोबरा के जवानों ने माओवादी कैंप में भारी मात्रा में विस्फोटक सामग्री, दवाइयाँ, प्रतिबंधित माओवादी संगठन के प्रचार प्रसार की सामग्री, माओवादी साहित्य, माओवादी वर्दी और कई सामग्री बरामद की है। आगे की कार्रवाई जारी है। वहीं कांकेर में नक्सलियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई हुई है। आईईडी ब्लास्ट में शामिल चार नक्सली मिलिशिया सदस्यों को गिरफ्तार किया गया। बीएसएफ की पार्टी ड्यूटी के लिए महिला की ओर निकली थी, जिस पर नक्सलियों ने परतापुर सड़कटोला के पास पहले से घात लगाकर आईडी ब्लास्ट किया, जिससे बीएसएफ के प्रधान आरक्षक अखिलेश कुमार राय को गंभीर चोट आई, जो इलाज के दौरान शहीद हो गए। बीएसएफ ने चार नक्सलियों को गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ के दौरान आरोपियों ने अपराध कबूल भी किया है।
मुंबई में युवती को कार से कुचलने की कोशिश की गई। बड़े अधिकारी के बेटे पर लगा आरोप, तीन आरोपियों के खिलाफ फ़िलहाल मामला दर्ज कर लिया गया है। मुंबई से सटे थाने से एक मामला सामने आया। यहाँ एक Instagram इन्फ्लुएंसर और 26 साल की ब्यूटिशियन प्रिया सिंह ने अपने प्रेमी पर कार से कुचलने का गंभीर आरोप लगाया। प्रिया सिंह ने आरोप लगाया कि एक वरिष्ठ नौकरशाह का बेटा और उसके दो दोस्तों ने उसके साथ मारपीट की और अपनी एक्सयूवी कार उस पर चढ़ा दी। पुलिस ने बताया कि इस घटना में पीड़िता प्रिया सिंह गंभीर रूप से घायल है और फ़िलहाल एक निजी अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है। पीड़िता का दाहिना पैर टूट गया है, वहीं पेट, पीठ और बाहों पर काफ़ी ज़्यादा चोटें भी आई हैं। पुलिस ने प्रिया की शिकायत के आधार पर तीनों आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया। हालाँकि अब तक इस मामले में कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। महाराष्ट्र के नागपुर में शादी से वापस आ रही एक कार हादसे का शिकार हो गई। कार और एक अज्ञात वाहन में भीषण भिड़ंत हो गई, जिसके कारण यह हादसा हुआ। हादसे में छह लोगों की मौत हो गई है और दो लोग गंभीर रूप से घायल हैं। इस भीषण सड़क हादसे में कार के परखच्चे उड़ गए। जानकारी के मुताबिक फ़िलहाल घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है और पुलिस मामले की जाँच पड़ताल में भी जुट गई है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और सामाजिक कार्यकर्ता अन्ना हजारे का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें एकनाथ शिंदे और अन्ना हजारे एक दूसरे से मोबाइल फ़ोन पर बातचीत करते नज़र आ रहे हैं। बता दें कि महाराष्ट्र विधानसभा से लोकायुक्त विधेयक दृश्य पारित कराने को लेकर ये बातचीत की जा रही है। राजस्थान के सीकर से बड़ी खबर आपको बता दें, बच्चों से भरी स्कूल बस अचानक से पलट गई। हादसे में तेरह बच्चे गंभीर रूप से घायल हो गए। ग्रामीणों ने बस के शीशे तोड़कर बच्चों को बाहर निकाला। घायल बच्चों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मौके से ड्राइवर फरार है। जाँच की जा रही है कि आखिर यह हादसा हुआ कैसे, क्या कारण रहा और घायल बच्चों का उपचार भी जारी है। बंगाल के उल्लूबेरिया के पास एक बड़ा हादसा होने से टल गया, जहाँ हावड़ा से मुंबई जा रही ट्रेन के दो डिब्बे अलग हो गए। हालाँकि इस घटना में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। अधिकारियों ने बताया कि घटना करीब साढ़े नौ बजे की है, जब हावड़ा मुंबई रेल के दो डिब्बे बिरशिवपुर इलाके में अलग हो गए। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ट्रेन की रफ्तार धीमी थी।
हाँ वो लैटरिन में वो पैकेट है। नाम चेंज करके तो लगा दोगे?
केरल के मलप्पुरम में बड़ा हादसा हो गया। बस और ऑटो में जोरदार टक्कर हुई और सड़क हादसे में पाँच लोगों की मौत हो गई। आपको बता दें कि कर्नाटक से तीर्थ यात्रियों को सबरीमाला ले जाया जाते समय यह हादसा हुआ। मरने वालों में बच्चे और महिलाएँ भी शामिल हैं। हरिद्वार में शत्रु संपत्ति को खुर्द बुर्द करने का मामला सामने आया है। शिकायत के बाद दो पीसीएस सहित 28 लोगों पर मुकदमा दर्ज किया गया, जिसमें 10 लोक सेवक के नाम भी शामिल हैं। एसपी विजिलेंस धीरेन्द्र गुंजियाल ने मुकदमे की पुष्टि की है। दरअसल हरिद्वार जिले के ज्वालापुर क्षेत्र में 21 बीघा शत्रु संपत्ति थी, जिसे सरकार में सौंपा जाना था, लेकिन अपने निजी लाभ के लिए कुछ पीसीएस अधिकारियों ने भूमाफियाओं के साथ मिलजुल कर संपत्ति का बंदरबाट कर लिया।
बैटरी कोई पुरानी है।
हनुमानगढ़ जिले के गोगामेड़ी इलाके में देर रात हुआ भीषण सड़क हादसा। एक बोलेरो और पिकअप की टक्कर से इस हादसे में तीन युवकों की मौत हो गई। एक अन्य की हालत काफी गंभीर बताई जा रही है। गोगामेड़ी पुलिस थाना अधिकारी राधेश्याम कार्रवाई कर रहे हैं। संसद हमले पर rahul gandhi का बयान सामने आया है। बेरोजगारी की वजह से संसद में घटना हुई है। देश में सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी है। युवाओं को रोजगार नहीं मिल पा रहा है। संसद में सुरक्षा चूक की घटना पर कांग्रेस सांसद rahul gandhi ने कहा कि ऐसा क्यों हुआ। देश में मुख्य मुद्दा बेरोजगारी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों के कारण देश के युवाओं को रोजगार नहीं मिल पा रहा है और इसके पीछे कारण बेरोजगारी और महंगाई है।
वहीं संसद में सुरक्षा चूक की घटना पर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि ये गंभीर मामला है और इस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए। हम सदन में बार-बार कह रहे हैं कि केंद्रीय गृह मंत्री आकर बयान दे, लेकिन वो वहाँ नहीं आने चाहते हैं और बयान नहीं देना चाहते हैं। ये लोकतंत्र के लिए अच्छी बात नहीं है। तो मल्लिकार्जुन खड़गे की ओर से बयान दिया गया, जिसमें उन्होंने कहा है कि खुद रक्षा मंत्री को इस पर बयान देना चाहिए और साथ ही इस बयान को लेकर उन्होंने साफ कहा है कि आखिर डर किस बात का है, आकर इस स्थिति पर सवाल का जवाब विपक्ष को देना चाहिए। सुरक्षा चूक पर कांग्रेस अध्यक्ष का ये बयान सामने आया। बीजेपी प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर राहुल के संसद वाले बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि संसद की सुरक्षा में जो चूक हुई है, इस मामले में जाँच की जा रही है, जो भी दोषी होगा उसे छोड़ा नहीं जाएगा, लेकिन rahul gandhi कुछ भी बोलने से पहले एक बार सोच समझ लें। तो संसद सुरक्षा मामले को लेकर शहजाद पूनावाला ने rahul gandhi पर निशाना साधा और शहजाद पूनावाला ने कहा कि कुछ भी बोलने से पहले rahul gandhi को एक बार जरूर सोचना चाहिए कि आखिर वो बयान क्या दे रहे हैं। संसद सुरक्षा चूक मामले को लेकर बीजेपी लगातार कह रही है कि इस मामले में जाँच की जा रही है, मामले में दोषियों को बख्शा बिल्कुल नहीं जाएगा, लेकिन rahul gandhi की ओर से और कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की ओर से जो बयान सामने आया संसद की सुरक्षा चूक मामले को लेकर, rahul gandhi ने जो कहा कि बेरोजगारी का ये प्रभाव है, उसी का ये असर है कि लोग अब बेरोजगारी के मुद्दे को सदन में आकर खुद उठा रहे हैं। और साथ ही rahul gandhi ने कहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो नीति है उससे लोग संतुष्ट नहीं हैं, रोजगार देने का वादा करके बेरोजगार लोगों को किया जा रहा है। और इसी को लेकर rahul gandhi ने जो बयान दिया उस पर शहजाद पूनावाला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर निशाना साधा।
राजस्थान में नई सरकार का गठन हो गया है। मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा के साथ दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा ने डिप्टी सीएम पद के लिए शपथ ले ली है। वहीं मंत्रियों के नामों पर भी हाई लेवल का मंथन चल रहा है। कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री की तरह मंत्रियों के नाम का भी बीजेपी हाईकमान फैसला लेगी। दिल्ली से मोहर लगने के बाद मंत्रिमंडल का गठन होगा और फिर राजभवन में शपथ दिलाई जाएगी। और इसी के साथ इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।